दोस्तों, जहाँ पर भी रखकर आप मशीन को इस्तेमाल करेंगे, वहाँ पर तीन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये जो पाइप है वो वाटर इनलेट पाइप है। जब कभी भी मशीन में आप कपड़े लोड करें तो कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें। कपड़े वॉश करने के बाद आपको जो है वो मैनुअली वॉशर से निकाल कर आपको ड्रायर में शिफ्ट करना होता है। दोस्तों, आप देख रहे हैं एलजी की eight K G five star semi automatic washing machine और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इस मशीन में आप कपड़े कैसे वॉश कर सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल कपड़े आप कैसे वॉश कर पाएंगे, स्ट्रॉन्ग कपड़े कैसे आप वॉश कर पाएंगे और कपड़े मशीन में लोड करने से पहले आपको किन किन बातों के बारे में पहले पता होना चाहिए। और दोस्तों, एक और चीज़ की सेमी ऑटोमेटिक washing machine को इंस्टॉल करने के लिए कोई भी टेक्नीशियन आपके घर पर विजिट नहीं करता है, तो आज की इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि इस मशीन को आप कैसे आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, जहाँ पर भी रखकर आप मशीन को इस्तेमाल करेंगे वहाँ पर तीन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। पावर सप्लाई के लिए दोस्तों 16 एम्पियर का पावर प्लग होना चाहिए, वो भी प्रॉपर अर्थिंग कनेक्शन के साथ में। इसके अलावा दोस्तों, जब कभी भी कपड़े आप वॉश कर लेते हैं तो जो भी वेस्ट वाटर होता है उसको उसकी निकासी के लिए ड्रेन की व्यवस्था होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, पानी की सप्लाई के लिए नल की टैप का होना बहुत ज़रूरी है और दोस्तों प्रेशर भी प्रॉपर होना चाहिए जिससे कि मशीन में आसानी से पानी फिल हो जाए। बहुत से यूजर ये भी पूछते हैं कि दोस्तों क्या वो मैनुअली मशीन में पानी डाल सकते हैं। दोस्तों डाल तो आप सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि जो भी बटन वगैरह दिए हुए हैं अगर इनके ऊपर पानी चला गया तो ये आसानी से ख़राब हो सकता है। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप वाटर इनलेट पाइप के थ्रू ही जो है वो पानी की सप्लाई दे दें। दोस्तों, ये जो पाइप है वो वाटर इनलेट पाइप है, उसके एक सिरे को यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको फिक्स करना होता है जो कि आसानी से फिक्स हो जाता है। दूसरे सिरे को दोस्तों आपको नल के साथ कुछ इस तरीके से फिक्स करना होता है और बहुत ही आसानी से फिक्स हो जाता है, इसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। पाइप को दोस्तों जो है आप कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं और कनेक्ट करने के बाद दोस्तों ये जो क्लिप दी हुई है इसको आप थोड़ा सा कुछ इस तरीके से मूव करके उसको आगे कर दें जिससे कि ये प्रॉपर कनेक्ट हो जाए। ड्रेन पाइप दोस्तों हमारा कनेक्ट हो चुका है। जहाँ से भी आप पानी को निकालना चाहते हैं वहाँ पर इसे आसानी से रख सकते हैं और अगर आप इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर इसका हुक भी दिया हुआ है, इसे आप यहाँ पर आसानी से हैंग भी कर सकते हैं। पावर सप्लाई के पिन को दोस्तों 16 एम्पियर का जो भी पावर प्लग होता है उसमें आसानी से आपको फिक्स करना होता है कुछ इस तरीके से। अभी हमारी मशीन जो है वो प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल हो चुकी है। पहले दोस्तों आपको ये चेक करना है कि जब कभी भी आप कपड़े वॉश करें तो कपड़ों के काउंट के हिसाब से आपको पानी स्टोर करना है मशीन में। अभी हमने वाटर सप्लाई को ऑन कर दिया है तो मशीन में पानी स्टोर होना शुरू हो चुका है। जब कभी भी मशीन में आप कपड़े लोड करें तो ये ध्यान रखिएगा कि एक एट के जी की washing machine है तो आपको केवल सेवन के जी ही कपड़े इस मशीन में एक साथ लोड करना है, ताकि दोस्तों मशीन आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी प्रोवाइड करे और मशीन को भी ब्रीदिंग स्पेस यानी कि टब के अंदर भी जो है वो प्रॉपर स्पेस बनी रहे। जब कभी भी मशीन में आप कपड़े लोड करें तो कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें, जैसे कि कॉइन वगैरह अगर जेब वगैरह में रह गया है तो पहले आप उन्हें बाहर निकालना है, कोई इंपॉर्टेंट कागज़ है या फिर सेफ्टी पिन है तो उन्हें आप पहले बाहर निकालना है, क्योंकि दोस्तों अगर वो मशीन में रह जाएंगे तो वो पल्सेटर में जाके स्टक हो सकते हैं, ड्रेन पाइप में जाके फंस सकते हैं, इससे भी आपको काफ़ी सारी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
जब कभी भी आप कपड़े डालें तो आप जो है वो फोल्ड करके कपड़े ना डालें, कपड़ों को प्रॉपर जो है वो एक अलाइन करके डालें, जिससे कि कपड़े कुछ इस तरीके से आप ऐसे फोल्ड करके डाल सकते हैं ताकि चारों तरफ से कपड़े जो है वो अच्छी तरीके से आपके वॉश हो जाए। पानी आप ध्यान रखिएगा कि उतना आपको स्टोर करना है मशीन में जितने में जो भी कपड़ा है, जैसे कि अभी हम आपको जो है वो एक सिंगल टॉवल वॉश करके बताएंगे, तो ये जितना डूब जाना चाहिए उतना ही आपको पानी स्टोर करना है, एक्स्ट्रा स्टोर करने की आपको ज़रूरत नहीं है। दोस्तों मशीन में हमारा पानी स्टोर हो चुका है। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि पल्सेटर जो है वो पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से भीग चुका है। अभी हम ये टॉवल इंसर्ट कर देंगे। इसे नॉर्मली ये देखिए टॉवल को भी अगर हम देख रहे हैं तो ये प्रॉपर पानी में डूब गया है। तो उतना आपको पानी स्टोर करना है जितने में ये टॉवल जो, जो भी आप वॉश कर रहे हैं वो प्रॉपर तरीके से डूब जाए। दोस्तों अब यहाँ पर डिटर्जेंट सेक्शन दिया हुआ है, तो एक टॉवल के लिए जितना डिटर्जेंट लगता है केवल हम उतना ही पुट करेंगे। वैसे जिन मशीन के अंदर आपको डिटर्जेंट ट्रे नहीं दी हुई है वो डायरेक्टली आप जो डिटर्जेंट वगैरह है वो टब में डायरेक्टली भी डाल सकते हैं। यहाँ पर सेक्शन दिया हुआ है तो अभी हम यहाँ पर सेक्शन में ही इसे डालेंगे। कपड़े डालने के बाद दोस्तों आपको नॉर्मली इस लीड को कुछ इस तरीके से यहाँ पर बंद कर देना है। पानी की सप्लाई प्रॉपर मशीन में हमने कंप्लीट कर दी है, कपड़े भी लोड कर दिया है। अब यहाँ पर दो चीज़ों का उपयोग आता है। पहला दोस्तों वॉशिंग साइकिल। तो अब यहाँ एक नॉर्मल टॉवल को ही वॉश कर रहे हैं तो यहाँ पर नॉर्मल में हमने सेट किया। अगर हमने स्ट्रॉन्ग यानी कि जीन्स या मोटी चादरें कर रहे होते तो यहाँ पर करते, यानी कि स्ट्रॉन्ग पर रखते, और अगर हम नाजुक कपड़े कर रहे होते तो हम जेंटल पर रखते। अभी हम यहाँ पर टाइमर सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों इस मशीन के अंदर टोटल आपको जो है वो चालीस मिनट का टाइमर दिया हुआ है, जिसमें दोस्तों आपको सोकिंग का टाइम भी दिया हुआ है, चालीस से लेकर पंद्रह यानी कि पच्चीस मिनट तक का सोकिंग का टाइम, यानी कि कपड़ों को गलाकर आप अच्छी तरीके से वॉश कर सकते हैं। जो भी आप डेली रूटीन के कपड़े डालेंगे तो दोस्तों जब कभी भी आप नॉब को यहाँ पर फोर्टी मिनट्स पर सेट करेंगे तो दोस्तों मशीन जो है वो रुक रुक कर कपड़ों को गलाकर वॉश करेगी, जिससे कि आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी मिलेगी। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर पाँच मिनट, दस मिनट और पंद्रह मिनट की साइकिल भी दी हुई है। अगर आपके कम कपड़े हैं तो आप कम टाइमिंग में भी वॉश कर सकते हैं। फिलहाल अभी दोस्तों हमारे पास केवल एक सिंगल टॉवल है तो अभी हम इसे पाँच की टाइमिंग पर सेट करेंगे। जैसे हमने यहाँ पर सेट किया दोस्तों पल्सेटर जो है वो मशीन का ऑन हो चुका है और मशीन ने हमारे कपड़े वॉश करना शुरू भी कर दिया है। दोस्तों मशीन हमारे कपड़े वॉश कर चुकी है, तो यहाँ पर बजर के थ्रू उससे हमें इंडिकेट भी कर दिया है कि आपके कपड़े वॉश हो चुके हैं। जब कभी दोस्तों ये टाइमिंग पूरी कंप्लीट हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली ये ऑफ पर आ जाएगा और एक बजर के थ्रू मशीन आपको ये इंडिकेट करेगी कि आपके कपड़े वॉश हो चुके हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो भी पानी मशीन के अंदर ऑलरेडी स्टोर है उसको ड्रेन करने के लिए यहाँ पर जो है वो आपको ड्रेन सेलेक्टर का ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे कि अभी आप ये देख रहे हैं, आपको केवल जो है वो यहाँ पर पानी निकालने के लिए इस नॉब को प्रेस करना है। ड्रेन सेलेक्टर से टाइमिंग सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जो पानी है वो कुछ इस तरीके से ड्रेन पाइप के थ्रू बाहर आसानी से निकल जाता है।
कपड़े वॉश करने के बाद आपको जो है वो मैनुअली वॉशर से निकाल कर आपको ड्रायर में शिफ्ट करना होता है। और यहाँ पर ड्रायर में भी दोस्तों आपको नॉर्मली कुछ इस तरीके से डाल देना है ताकि चारों तरफ से डले रहे और ये बिल्कुल भी ड्रम जो भी ये ड्रायर कंपार्टमेंट है वो इनबैलेंस बिल्कुल भी ना हो। ध्यान रखिएगा दोस्तों, कपड़े जब कभी भी आप ड्रायर कंपार्टमेंट में शिफ्ट करते हैं तो ये लीड भी लगाना ज़रूरी है। कुछ इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसे नहीं लगाएंगे तो क्या होता है कि दोस्तों अगर कुछ छोटे कपड़े जैसे कि रुमाल वगैरह हो जाते हैं या मोजे वगैरह हो जाता है तो वो यहाँ पर उछल कर आसानी से फंस सकते हैं। ऐसे में आपको काफ़ी सारी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जब भी आप ड्रायर में कपड़े शिफ्ट करें तो इस लीड को ज़रूर प्रॉपर तरीके से लगा दें। दोस्तों यहाँ से आपको जो है वो ड्रायर कंपार्टमेंट को ऑन करना होता है। यहाँ पर टोटल जो है वो पाँच मिनट की साइकिल दी हुई है। आप जितनी देर में इसे ड्राई करना चाहते हैं बिल्कुल आप प्रॉपरली तरीके से कर सकते हैं। टाइमिंग आपको सेलेक्ट करना है। ध्यान रखिएगा कि अगर आप कपड़ों में से detergent भी निकालना चाहते हैं, यानी कि detergent जो कपड़ों में रह जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ से आप पानी की सप्लाई भी ऑन कर सकते हैं और नल की टैप को आप ऑन कर सकते हैं, जिससे कि दोस्तों जब कभी भी ड्रायर कंपार्टमेंट में प्रॉपर तरीके से मशीन कपड़ों को स्पिन करेगी तो उसमें पानी की सप्लाई भी होगी और पानी की सप्लाई जब होती है तो दोस्तों पानी ऑटोमेटिकली ड्रेन हो जाता है, उससे आपको कोई भी बटन सेलेक्ट करके निकालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो फिलहाल दोस्तों अभी हमारा जो एक टॉवल है तो उसमें स्पिन शावर करने की ज़रूरत नहीं है, तो अभी नॉर्मली जो है हम टाइमिंग सेट कर देंगे जिससे कि मशीन हमारे कपड़े को प्रॉपर तरीके से ड्राई कर देवे। मशीन दोस्तों हमारे कपड़ों को ड्राई कर चुकी है। अभी हम देखते हैं कि कितना ये टॉवल जो है वो प्रॉपर तरीके से ड्राई हुआ है। इस मशीन में तेरह सौ आर पी एम की हमें स्पिन स्पीड मिलती है, यानी कि जितनी ज़्यादा स्पिन स्पीड एक मशीन में होती है उतनी जल्दी फास्ट हमारे कपड़े ड्राई होते हैं। दोस्तों टॉवल जो है वो अच्छी तरीके से ड्राई हो चुका है। अगर आप इसे स्ट्रांगली जो है वो देखेंगे तो भी ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आसानी से ड्राई हो गया है। कुछ धूप हमें इसे दिखानी है, उसके बाद ये कम्प्लीटली ड्राई हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा LG की Semi Automatic Washing Machine का कंप्लीट डेमो, जहां पर हमने आपको इस मशीन में ये बताया कि आपको कपड़े कैसे वॉश करना है और कौन कौन से फीचर को आपको कैसे इस्तेमाल करना है। साथ ही आपको Installation प्रोसेस भी बताई है जिससे कि आपको कंप्लीट नॉलेज मिल सके। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए और बहुत बहुत खुश रहिए।